Hey everyone, darshan is here and welcome back to our channel. I hope you all are doing well. So इस वीडियो के अंदर हम सीखने वाले हैं कि आप अपने स्मार्टफोन का यूज़ करके कैसे आप अपने सुरीले वॉइस को Record कर सकते हो। Not only record, आप उसको एडिटिंग भी कर सकते हैं। अगर आप Blue Yeti, Blue Snowball Ice and Rode जैसे प्रोफेशनल माइक्रोफोन का यूज़ नहीं कर रहे हो तो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप अपना स्मार्टफोन के माइक्रोफोन का भी यूज़ करके आप अपना वॉइस को प्रोफेशनल वे में Record कर सकते हैं। वॉइस ओवर करना या फिर वॉइस को Record करने से पहले आपको तीन चीज़ का यहाँ पे ध्यान रखना चाहिए। अभी ये तीन चीज़ क्या है मैं आपको यहाँ पे वन बाय वन आपको समझाने की कोशिश करूंगा। तो सबसे पहला ध्यान आपको ये रखना है कि आप जहाँ पे भी Record करना चाहते हो वो जगह आपका पीसफुल होना चाहिए। It mean कि बैकग्राउंड के अंदर जो नॉइस आता है वो नॉइस को जब माइक्रोफोन Record कर लेता है तो उसको पोस्ट प्रोसेसिंग में उसको रिमूव करना थोड़ा सा मुश्किल बन जाता है। तो आप ध्यान रखो कि आप जहाँ पे भी बैठे हो अपना आवाज़ को Record करने के लिए वो जगह पीसफुल होना चाहिए। सेकेंड चीज़ आपको यहाँ पे ये ध्यान में रखना है कि जब भी आप अपना स्मार्टफोन का उपयोग करोगे वॉइस को Record करने के लिए तो अपना स्मार्टफोन को आपको ऐसे कंडीशन में आपको यूज़ नहीं करना है, क्योंकि इसका रीज़न सिंपल है कि जब हम कम्युनिकेशन करते हैं तो मुंह में से एक एयर जो है वो एयर भी बाहर निकलती है। अब ऐसी कंडीशन में जब आप बोलोगे तो जो एयर है वो एयर डायरेक्टली इस माइक्रोफोन के अंदर Record हो जाएगा, तो आपको कुछ अलग सा जो साउंड है वो वहाँ पे सुनने को मिलेगा। अब उसको पोस्ट प्रोसेसिंग के अंदर उसको रिमूव करना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। तो आप जब भी अपना स्मार्टफोन को यूज़ कर रहे हो अपना वॉइस को Record करने के लिए तो मेक श्योर कि आप अपना फ़ोन को ऐसे कंडीशन में रख के आप अपना जो साउंड है उसको Record करोगे, ताकि जो आप बातचीत कर रहे हो वो बातचीत यहाँ पे डायरेक्टली अपने स्मार्टफोन के अंदर Record हो जाएगा, ना कि आपका जो एयर है वो एयर यहाँ पे Record होगा। एंड थर्ड चीज़ आपको यहाँ पे ये ध्यान में रखना है कि जब भी आप अपने साउंड के ऊपर पोस्ट प्रोसेसिंग कर रहे हो, it means कि जब आप ऑडियो को एडिट कर रहे हो तो एक सीक्वेंस के अंदर आपको ऑडियो को एडिट करना पड़ेगा। अब ये सीक्वेंस क्या है मैं आपको यहाँ पे अभी समझाने की कोशिश करूंगा। अब ये सीक्वेंस के अंदर आपको सबसे पहले जो बैकग्राउंड का जो नॉइस है वो बैकग्राउंड को नॉइस को रिमूव करना है। सेकंड स्टेप के अंदर आपको वहाँ पे वॉइस को नॉर्मलाइज करना है। एंड थर्ड स्टेप के अंदर आपको उस ऑडियो क्लिप को कंप्रेस करना है। कंप्रेस करने के बाद फोर्थ स्टेप के अंदर आपको उसको इक्वलाइज करना है। एंड लास्ट स्टेप के अंदर यानी कि स्टेप नंबर फाइव के अंदर आपको फिर से उसको नॉर्मलाइज करना है। तो इसी सीक्वेंस के अंदर आपको अपने वॉइस को एडिटिंग करना है ताकि आपका जो वॉइस का क्वालिटी है वो आपको the best यहाँ पे मिल जाए। तो यहाँ पे हम दो प्रकार के एप्लीकेशन को यूज़ करने वाले हैं, जिनमें से फर्स्ट एप्लीकेशन को हम अपने आवाज़ को Record करने के लिए यूज़ करने वाले हैं एंड सेकंड एप्लीकेशन का यूज़ हम उसको एडिट करने के लिए हम करने वाले हैं। तो चलिए मैं आप लोगों को लेके चलता हूँ मेरे स्मार्टफोन की स्क्रीन के ऊपर और मैं आपको गाइड करूंगा स्टेप बाय स्टेप कि कैसे आप अपने आवाज़ को Record करोगे एंड उसके बाद पोस्ट प्रोसेसिंग करने के बाद हम ऑडियो को वहाँ पे एडिट करने वाले हैं। So without wasting any time let's jump in the video.
So welcome back everyone. तो यहाँ पे आपको दो टाइप का एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। एक है रेकफोर्ज टू, जो कि है आपका वॉइस को Record करने के लिए एप्लीकेशन, एंड सेकेंड एप्लीकेशन का नाम है लेक्सिस ऑडियो एडिटर, जो है आपका वॉइस को एडिट करने के लिए हम यूज़ करने वाले हैं। तो चलिए मैं दोनों एप्लीकेशन को यहाँ पे आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले हम यहाँ पे टाइप करेंगे रेकफोर्ज टू। तो ये रहा रेकफोर्ज टू नाम का एप्लीकेशन, जिसको मैंने ऑलरेडी मेरे फ़ोन के अंदर इंस्टॉल करके रखा है। तो आप भी इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा। सेकेंड एप्लीकेशन जो है वो है लेक्सिस ऑडियो एडिटिंग। तो ये एप्लीकेशन को भी मैंने ऑलरेडी मेरे फ़ोन के अंदर इंस्टॉल करके रखा है, तो आप भी अपने फ़ोन के अंदर इसको इंस्टॉल कर लीजिएगा, ठीक है। अब दोनों एप्लीकेशन को इंस्टॉल हो जाने के बाद हम सबसे पहले जाएंगे रेकफोर्ज टू नाम का एप्लीकेशन के ऊपर, और ये एप्लीकेशन के अंदर हम हमारे वॉइस को Record करने वाले हैं। तो यहाँ पे Record का बटन के ऊपर क्लिक करके हम हमारे वॉइस को अभी Record करने वाले हैं। तो चलिए करते हैं शुरू। Hey everyone, Darshan is here and welcome back to the channel. I hope you all are doing well. अभी यहाँ पे हमारा जो वॉइस है वो Record हो चुका है। अभी हम चलेंगे डायरेक्टली एडिटर के अंदर। तो ये सॉफ्टवेयर को यहाँ से मिनिमाइज कर देंगे और हम चलेंगे यहाँ पे लेक्सिस ऑडियो एडिटर सॉफ्टवेयर के अंदर। तो हम आ चुके हैं लेक्सिस के अंदर। तो सबसे पहले हम ऑडियो क्लिप को यहाँ से ओपन करेंगे। तो ओपन के ऊपर क्लिक करके हम ऑडियो फाइल को यहाँ से ओपन कर लेते हैं। तो हमारा यहाँ पे ऑडियो फाइल जो है वो यहाँ पे ओपन हो चुका है। अब ओपन होने के बाद हम यहाँ पे जो तीन डॉट दिए हैं राइट टॉप मोस्ट कॉर्नर के अंदर, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे क्लिक करेंगे इफेक्ट्स के ऊपर। इफेक्ट्स के अंदर जाने के बाद सबसे पहला जो इफेक्ट हमें यहाँ पे अप्लाई करना है वो है नॉइस रिडक्शन। तो नॉइस रिडक्शन के ऊपर हम क्लिक करने वाले हैं और यहाँ पे आपका जो रेट है वो रेट को हमें हंड्रेड परसेंट कर देना है, ठीक है। हंड्रेड परसेंट करने के बाद यहाँ से हम उसको अप्लाई कर देंगे। वो बैकग्राउंड का नॉइज़ को हमने यहाँ पे सक्सेसफुली उसको रिमूव कर दिया है। अभी हम सेकंड जो इफेक्ट है वो सेकंड इफेक्ट यहाँ पे हम ऑडियो क्लिप के ऊपर डालने वाले हैं। तो फिर से जाएंगे यहाँ पे हम तीन डॉट के ऊपर और इस बार जाएंगे इफेक्ट्स के ऊपर और इस बार हम करेंगे नॉर्मलाइज। तो ऑडियो को नॉर्मलाइज करने के बाद अब थर्ड स्टेप के अंदर मैंने आपको बताया था कि हमें ऑडियो को कंप्रेस करना है। तो ऑडियो को कंप्रेस करने के लिए फिर से जाएंगे थ्री डॉट के ऊपर और इफेक्ट्स के ऊपर एंड then यहाँ से हम कंप्रेस के ऊपर क्लिक करेंगे। और यहाँ पे कोई भी सेटिंग्स को आपको छेड़ने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली आप अप्लाई के ऊपर क्लिक कर दोगे। एंड फोर्थ स्टेप के अंदर मैंने आपको बोला था कि आपको इक्वलाइज करना है। तो फिर से हम जाएंगे इफेक्ट्स के अंदर और यहाँ पे हम ढूंढने वाले हैं इक्वलाइज। तो ये रहा हमारा इक्वलाइज़र और एम्पलीफायर। तो इसके ऊपर हम क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे डायरेक्टली आपको अप्लाई के ऊपर क्लिक करना है, कोई भी आपको यहाँ पे सेटिंग्स को छेड़ना नहीं है।
एंड लास्ट स्टेप जो है वो लास्ट स्टेप के अंदर मैंने आपको बोला था कि आपको फिर से नॉर्मलाइज करना पड़ेगा। तो फिर से नॉर्मलाइज करने के लिए जाएंगे यहाँ पे इफेक्ट्स के ऊपर और यहाँ पे हम जाएंगे नॉर्मलाइज के ऊपर। तो हमारा जो ऑडियो एडिटिंग का जो प्रोसेस था वो प्रोसेस यहाँ पे ख़त्म हो चुका है। अभी हम फाइल को सेव कर लेंगे। तो सेव करने के लिए यहाँ पे हम क्लिक करेंगे सेव के बटन के ऊपर। तो फाइल को सेव करने के लिए यहाँ पे जो एक्सटेंशन है वो एक्सटेंशन यहाँ पे हम यूज़ करेंगे डॉट डब्ल्यू ए वी, मतलब डॉट वेव, ठीक है। इतना करने के बाद आपको अगर फाइल का नाम चेंज करना है तो फाइल का नाम आप यहाँ पे बदल भी सकते हैं, मगर मैं एज it is रखना अभी चाहूँगा। एंड सेव के बटन के ऊपर हम क्लिक कर लेते हैं। तो चलिए सक्सेसफुली हमारा जो ऑडियो क्लिप है वो ऑडियो क्लिप यहाँ पे सेव हो चुका है। तो अभी मैं आपको ओरिजिनल ऑडियो क्लिप एंड उसके बाद जो हमने एडिट किया था लेक्सिस ऑडियो एडिटर के अंदर, वो दोनों क्लिप को मैं यहाँ पे आपको सुना के दिखाना चाहूँगा।
Hey everyone, Darshan is here and welcome back to the channel. I hope you all are doing well.
Hey everyone, Darshan is here and welcome back to the channel. I hope you all are doing well. So I hope ये वीडियो आपको ज़रूर से पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो के ऊपर लाइक कीजिए एंड वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ ज़रूर से ज़रूर शेयर करिए। एंड साथ में अगर आपको कोई भी सुझाव है इस वीडियो को रिलेटेड तो आप नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना आप बिल्कुल भी मत भूलना। एंड साथ में नोटिफिकेशन बेल के आइकन के ऊपर आप एक बार क्लिक करना ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिले सबसे पहले। So I will see you in my next video. Until you do whatever you wanted to do, and bye for now.